दोस्तों आज के सम्में में कई देशों में किसी सीरिस क्राइम के लिए कैपिटल पनिश्मेंट यानि की मौत की सजा दी जाती है और ऐसा नहीं है मौत की सजा सिर्फ इस सदी में ही दी जा रही है ये सब सदीयों से होता चला आ रहा है लेकिन इतियास में लोग शायद ज्यादा ही निर्दरी थे इस वज़े से तड़पा कर मानने के ऐसे ऐसे तरीके इजात किये गए जो इतने वहानक थे कि आज के टाइम पर देखना तो छोड़िये दोस्तों सुनकर ही किसी के भी पेर काप जाएं आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मौत की उन सजाओं के बारे में जिन्हें इतियास में सबसे खतरनाग माना जाता है हाती से कुछलना दोस्तों हाती से कुछलवाकर मौत की सजा देने का तरीका प्राशीन भारत में काभी फेमस था दक्षडपूर एशिया के कुछ देशों में भी इस तरह की सजा दी जाती थी इसमें क्या होता था सजा पाने वाले अपरादी को एक जगा पर लाया जाता है जहां बड़ी संख्या में लोग जमा होते थे लोगों की हत्या करने या टौच़ा करने में एक्सपर्ट हाथियों को लाया जाता था और सज्ञा पाने वाले इंसान पर छोड़ दिया जाता था जिससे उस इंसान की तरब तरफ कर वही जान निकल जाती थी चूहों का इस्तिमाल दोस्तों अभी भी कई जगा लोगों को टॉज़ा करने या मालने के लिए चूहों का इस्तिमाल किया जाता है, लेकिन अब ऐसा कम ही होता है, पुराने समय में इस तरह की सजा आम थी, इसमें पहले चूहों को एक पिंजवे में बंद किया जाता था, फिर उस पिंजवे को आरोपी की बोड़ी से जोड़ दिया जाता था, और पिंजवे की दूसरी सा देने के लिए दोशीयों को उबलते हुए पानी या फिर तेल में जिन्दा ही डाल दिया जाता था इस तरह से मौद की सजा देने का चलन पूर्वी एसिया से इंग्लेंड तक था कई मामलों में यह वी सुन्ने को मिला है कि पहले दोशी को ठंडे पानी में रखा जाता था औ और जब इसमें इंसान को उसाया जाता है और गेट बंद किया जाता है तो जैसे जैसे गेट बंद होता है तो वो कीले इंसान की बोडी में घुच जाती है और धीवे धीवे वो विक्ति मर जाता है लिंग्ची डेथ वाई थाउजन कट्स दोस्तों लिंग्ची दुनिया क उसे कट लगाने स्टार्ट कर दिया जाता था इस सजा में अपरादी की बॉड़ी पर हजावहा कट लगाए जाते थे जिससे दीवे-धिवे बॉड़ी के टुकड़े हो जाते थे मदुमख्यों से कटवाना दोस्तो सजा का ये तरीका काफी दर्दनाक था इसमें एक टब में इंसान को बांद दिया जाता था फिर उसकी बॉड़ी पर दूर और शेयत का लेप लगाकर छोड़ देते थे और फिर मदुमख्यों को उस आदमी पर छोड़ देते थे इसके साथ ही अलाग-अलाग स्पीशीज के कीडों को भी टब में डाल दिया जाता था जो दीवे-दीवे इंसान को जिन्दा ही खा जाते थे इसमें उस इंसान को मरने में 5-10 दिन लगते थे जो बहुत ही रदनाग होता था जुडास क्रेडल दोस्तों पहली नजर में देखने पर आपको ये स्टूल टाइप चीज़ा कम खतरनाग लगे लेकिन ये हदिया इंसान को तलपा-तलपा कर मानने के लिए काफी है इसमें लोगों को पहले रस्टी से बांद दिया जाता था फिर इस स्टूल को उनके नीचे लगा का पैरो को भी रस्टीयों से बांद देते थे जिससे नीचे खड़े कुछ लोग पकड़े होते थे सजा का आदेश मिलते ही लोग रस्टी को एकदम से खीच देते थे इस सजा के दोरान लोग घंटों रस्टी को खीचते थे कभी-कभी दर्द को बढ़ाने के लिए दोशी पर कुछ बजन भी लटका देते थे ऐसा तब तक किया जाता था जब तक दोशी मर नहीं जाता इसमें इंसान को मरने में 10 घंटे से 10 दिन तर लग जाते थे ये प्रोसेस बेहत खोपनाख होती थी रैक तॉर्चर दोस्तो इसमें लकडी का एक रैक्टेंगुलर फ्रेम होता है जिसमें उपर और नीचे की साइट दो घूमने वाले लीवर लगे होते थे अपरादी को इस पर अलग अलग जगा से बान दिया जाता था और लीवर को दीवे-दीवे से तब तक घुमाया जाता था जब तक इंसान की हट्डिया तूट नहीं जाती और फिर दीवे-दीवे इंसान की तूक्ड़े होने लगते इसमें इंसान के हाथ पेल सब अलग अलग तुकडों में तूट जाते थे ये सजा देने का बड़ा ही भयानक तरीका था आरी से काटना दोस्तों इसमें इंसान को उल्टा लटका दिया जाता था और आरी से काटकर बॉड़ी के दो टुकरे कर दिये जाते थे इसमें आरी से पूरी बॉड़ी नहीं बलकि बॉड़ी का आदा हिस्सा ही काटकर छोड़ देते थे जिससे इंसान तड़ब तड़ब कर मर जाता था सिसीलियन बुल दोस्तों सजा का ये तरीका सबसे खौपनाक था सजा के इस तरीके का इजाद ग्रीश में हुआ था ये सजा कुछ इस तरह दी जाती थी पहले एक लोहे का बुल बनाया जाता था फिर उसमें पेट के रास्ते से अपरादी को डाल कर उस लोहे के बुल के नीचे आग जला दी जाती थी आग तब तक जलती वहती थी जब तक उसके अंदर बैटा सक्स भुन कर मर नहीं जाता था इस लोहे के सांड के अंदर का मेकनेजम कुछ ऐसा था कि इंसान इसके अंदर कितना भी चीखे चिलाए सांड के मुझ से एक सोरीली आवाज ही सुनाई देती थी तो दोस्तों ये थी मौत देने और टोचा करने की इत्यासी कुछ सबसे खौपनाग सजाएं आपकी इन सब के बारे में क्या राया है या कौन सी सजा आपको सबसे डराबनी लगी कमेंट करके बताईए और साथ इसाथ चैनल को सबस्कार भी कीजिए ताकि आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके